स्वागात है आप सब का आपके अपने चैनल साइंक एडमी फर आल में आद में लेके आए हम शॉटकट ट्रिक्स क्लास 11 स्टुएंट्स के लिए जेई स्टुएंट्स के लिए जो NDA की प्रेशन कर रहे हैं उनके लिए यह शॉटकट ट्रिक वहोथ ही काम आने लिए है Find a rank of a word by shortcut trick Rank निकालने का किसी word का shortcut trick चे अगर इस question को अगर हम करते है तो हमें 3 to 5 minutes लग जाते हैं solve करने में फिर भी answer की verification नहीं हो पाती है कि सही है जगर इस shortcut trick चे हमारा 100% answer सही आने वाला है और just 15 to 20 seconds में हम अपना answer को find कर लेंगे चलिए start करते हैं पहला word जो है हमारे पास है वो है जिसकी rank निकालने है find the rank of the word random किसके according? dictionary के according हमें इसकी rank निकालने है इसमें बहुत ज़्यादा problem होती है बच्चों को हम इसका answer बड़ी जल्दी ही find कर लेंगे क्या trick है? देखते है word कौन से अपने पास random तो पहले random word लिख लेते हैं और हमें क्या करना है? dictionary के according तो इसमें dictionary से पहले सबसे पहले इनमें से कौन सा alphabet आता है कौन सा आता है? A आता है तो सबसे पहले हम यहाँ पर A लिख लेते हैं फिर कौन सा आता है? इसमें से D आता है फिर क्या आता है? M आएगा M, N आएगा, O आएगा and R आएगा यही आएगे वह अपने पास dictionary के according हमने लगा लिए अब हमें क्या करना है strict के according हमें इसमें से alphabet जो है अब इधर देखो R से पहले कितने letters बचे अपने पास 5 है तो यहाँ पर 5 लिख देंगे A है A काट दो A से पहले कोई है? कोई नहीं है तो जो 0 फिर N है, N काट दो भई N से पहले कितने है? 2 जो कट गया उसे भूल जाएंगे कितने बचे? सिरफ 2 बचे तो यहाँ पर 2 लिख दो फिर D काट दो D से पहले कोई है? नहीं है 0 लिख देंगे फिर O काट दो O से पहले कितने letters है? 1 है 1 लिख दो M कट गया M से पहले कोई है? नहीं है 0 यहाँ तक क्लियर हो गया हमने क्या किया यहाँ पर हमने किया भई कि यहाँ पर R काटा तो R से पहले 5 थे 5 लिख दिये A काटा A से पहले कोई नहीं था 0 लिख दिये N काटा A से पहले कितने 2 बचे थे 2 लिख दिया अब हमें क्या करना है simple यहाँ पर लिखना है पीछे ते साट करेंगे 0 factorial 1 factorial, 2 factorial, 3 factorial, 4 factorial, 5 factorial. Now, 5 into 5 factorial plus 0 into 4 factorial plus 2 into 3 factorial plus 0 into 2 factorial plus 1 into 1 factorial plus 0. अपने पास आएगा. तो कितना हो गया यह हो गया हमारे पास 600? यह हो गया 0, यह हो गया 12 और यह 0, यह 1. तो यह आगया अपने पास 613. जो भी आए, उसमें हमेशा प्लस 1 कर देना हमारे पास आंसर 614 आ जाएगा. यह rank है 614, रैंडम वर्ड की. अगर मैं dictionary coding, alphabets को arrange करूं तो 614 place पे यह word आ जाता है. चलिए next question देखते हैं. अब हमारे पास नेक्स वर्ड है mother, mother, ma. इसकी rank निकालनी है. ठीक है, dictionary के coding. तो dictionary के coding हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमने क्या स्थीका था भई? सबसे पहले हम word लिख लेंगे M, O, T, H, E, R. अब इसे dictionary के हिजाब से arrange करके लिख लेंगे. सबसे पहले क्या सा आएगा इसमें से dictionary में? E आएगा. फिर कौन सा आएगा भई? R आएगा? नहीं. H आएगा. फिर किता आएगा? M. फिर कौन सा आएगा? R, O आएगा. R, T. यही आएगे भई? E, H, M, O, R, T आएगे. सबसे पहले क्या सीका था? अलफाबेट्स. काटने हैं हमें? काटो. M गया. M से कितने पहले बचे? 2 बचे. 2 आगया. O काटो. O गया. कितने बचे? 2. 2 आगये. फिर काटो भई? T. T काटे. तो कितना बचा? 1, 2, 3. 3 आगे भई. H. H काटो. H से पहले क कोई भी नहीं है. R काटो R से पहले कोई भी नहीं है. तो 0 फिर कैसी का था? फिर हमने सीका था भई. यहां पर लगा लेंगे. हम factorial. 0 factorial पहले. फिर 1 factorial. फिर 2 factorial. यह 3 factorial. यह 4 factorial. और यह 5 factorial. 5 factorial. 1, 20. इंटू 2. कितना हो गया? 240. प्लस यह कितना हो गया? 24. और 2, 48. यह हो गया 6. 6 3's are 18, और 2 factorial 2, और ये किता हो गया अपने पास, ये हो गया 50, ये हो गया 309, 308, 308 प्लस 1 कर देंगे तो 309 mother word की rank अपने पास आ चुकी है, इस तरीके से कोई भी word जिसमें repetition नहीं है, उसकी हम rank निकाल सकते हैं, 10 से 15 सेंड के अंदर, चलिए कोईशन और देख लेते हैं, अब next word जो है वो अपने पास है late, late word की हमें rank निकालनी है, डिक्शनी के कोडिक, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर word लिख लेंगे late, l, a, t, e, डिक्शनी के साब से range करो, सबसे पहले क्या आएगा भी अपने पास, डिक्शनी के साब से अपने पास आता है, a, फिर कित्ता आएगा e, फिर l, और फिर t, फिर क्या सीखा था हमने, काटेंगे के करके alphabet, l कटा, कित्ते बचे, दो बचेंगे इससे पहले, a को काटो, कोई भी नहीं बचेगा, t को काटो, एक बचेगा, और e को काटूँगा, तो शुनी बचेगा अपने पास, फिर क्या स फेक्टोरिल यहां कितना आएगा, 3 फेक्टोरिल होता है, 6, 6, 2, 0 हो गया अपने पास, 12, प्लस यह 0, और यह 1, तो यह बना 13, और प्लस 1, उसमें कर देते हैं, तो अपने पास आगया 14, आंसर आचुका है, मतलब, अगर मैं हमको इनको डिक्ष्णे के साब से अरेंज करते इसका आंसर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप इस वर्ड की रैंक निकाले और अपना आंसर वेरिफाई करके मुझे बताए कि आपसे यह कोशन सौल हुआ कि नहीं हुआ, अगर वीडियो अच्छे लगी हो, आपको ट्रिक अच्छे लगी हो, तो वीडियो को ल